उदाहरण 11, प्रश्न, त्रिभुच के तीनों कूण क्रमशह, दो एक्स धन एक अंश, तीन एक्स धन छह अंश, और चार एक्स रिन सोलह अंश हूं, तो त्रिभुच के प्रत्यक कूण का मान ग्यात कीजिए, हल, त्रिभुच के तीनों कूणों का योग एक्स वस्य अंश होता है, इसलिए, दो एक्स धन, एक अंश, धन, तीन एक्स धन, छे अंश, धन, चार एक्स रिन सोलह अंश, बराबर एक सो अस्य अंश, कोस्था का माटाते हैं, तो हमें मिलता है, दो एक्स अंश धन, एक अंश धन, तीन एक्स अंश धन, छे अंश धन, चार एक्स अंश रिन, सोलह अंश, बराबर एक सो असी अंश, अब जोड़ते हैं, दो, तीन, पांश और चार, नो एक्स अंश, और साथ धन में, सोलह रिन में हैं, मतलब हो गया हमारा, नो एक्स अंश बराबर एक सो असी अंश, या हम इसे लिख सकते हैं, नो एक्स अंश बराबर एक सो असी अंश, धन, नो एक्स अंश बराबर एक सो नवासी अंश, तो हमें X अंश बराबर मिलता है यहां से 189 अंश बटे 9 अंश 9 से भाग जाएगा 9 एकम 9 9 दुनी अठारा 9 एकम 9 तिस तरह से हमें मिलता है X अंश बराबर 21 अंश इसलिए त्रिभुज का पहला कूण 2 X धन 1 अंश बराबर 2 गुणा 21 धन 1 अंश इसे हम लिख सकते हैं 21 दुनी 42 धन 1 अंश या 43 अंश त्रिभुज के दूसरे कूण का मान दिया हुआ है 3 X धन 6 अंश एकस का मान रखने पर 3 गुणा 21 धन 6 अंश 21 का 3 से गुणा करेंगे तो 63 धन 6 अंश या हम इसको लिख सकते हैं 63 और 6 जोड़े 79 अंश त्रिभुज के तीसरे कूण का मान दिया हुआ है 4 X रिण 16 अंश यहां पर X का मान रखने पर 4 गुणा 21 रिण 16 अंश हम लिख सकते हैं 21 का 4 से गुणा करेंगे तो मिलेगा हमें 84 रिण 16 अंश 84 में 16 घटाएंगे तो हमें मिलता है 68 अंश इस तरह से त्रिभुज के तीनों कूण हमें मिल जाते हैं पहले कूण का मान है 43 अंश दूसरे कूण का मान है 79 अंश और तीसरे कौन का मान है 68 अंश यह इस प्रेशन का उत्तर